नमस्कार, Drishti IAS के Daily Current News कार्यक्रम में आपका स्वागत है। अभी चर्चा में है अमेरिका बना International Solar Alliance का 101वां सदस्य। COP-26 जलवायु सम्मेलन के दौरान अमेरिकी राष्ट्रपति के विशेष दूत जॉन केरी ने अमेरिका के अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी ISA में शामिल होने की घोषणा की है। अमेरिका ISA पर हस्ताक्षर करने वाला 101वां देश बन गया है। यह दर्शाता है कि दुनिया भर के देश सौर ऊर्जा के मूल्य को पहचान रहे हैं और स्वच्छ ऊर्जा को लेकर भविष्य की कार्रवाई को आगे बढ़ाने के लिए प्रतिबद्ध हैं। आइए जान लेते हैं International Solar Alliance के बारे में। ISA एक अंतर सरकारी संधि आधारित अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। यह सौर ऊर्जा के लाभों का दोहन करने और स्वच्छ ऊर्जा अनुप्रयोगों को बढ़ावा देने के लिए एक वैश्विक बाजार प्रणाली बनाने के लिए काम कर रहा है। बता दें कि इस संगठन की स्थापना साल 2015 में COP-21 के दौरान भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और तत्कालीन फ्रांसीसी राष्ट्रपति फ्रांसवा ओलांद ने की थी। इसमें शामिल अधिकांश सदस्य देश पूरी तरह से या आंशिक रूप से कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच अवस्थित हैं। इस संगठन का उद्देश्य सौर प्रौद्योगिकी की लागत को कम करना और अपने सदस्य देशों के बीच सौर ऊर्जा को अपनाने के लिए वित्त की व्यवस्था करना है। इसका उद्देश्य साल 2030 तक एक ट्रिलियन डॉलर से अधिक सौर ऊर्जा निवेश को जुटाना है। इस संगठन द्वारा लगभग पाँच गीगावाट स्थापित क्षमता वाली सौर परियोजना का निर्माण पहले ही किया जा चुका है, जिसे green grid initiative One sun one world one grid के रूप में भी जाना जाता है।